एक यरदाश पाट की रत के गुरुरामदाश रखो सरनाई सुकहु टाल गुर्शेविये महनिस सहज सुभाए दर्शन पर्श्ये गुरु के जनम मरन दुख जाए ओवै सिपत खशम दे दूर अर्शों कुर्शों चट्टिया पुद दिठे सच पात शाह मल जनम जनम दे कट्टिया शत्नाव वाहि गुरु शाहि बजीयों जात पहारा तीरज सुने आर एहरन मत वेद हथियार पाओ खला अगन तपताओ पांडा पाओ अम्रित तित ताहाल कडिये शब्द सची टक साल जिनको नदर करम तिनकार नानक नदरी नदर निहाल कडिये शब्द सची टक साल जिनको नदर करम तिनकार नानक नदरी नदर निहाल वाहि गुरु जी का खाल साथ वाहि गुरु जी की फते गरीब नवाज सत्गुरु सचे पादशाजी शिरी गुरु गरंद साहब जी दी पावन पवित्तर हजुरी विच्छ सुभाए मान गुरु रूप साथ संगत जी ओ सत्गुरु गुरु नानक सहब सचे पादशाजी ने अपार किर्पा किती है अत्में की बाणी स्री जब जी सहब जी दी विचार कर्ण और सुनन दा अवसर सनु सार्यानु बख्षिश कीता है अखीरली बावडी है अठत्मी सत्गुरु जी ने इस बावडी दे विच गुर्शिक दे जीवन दी संपूरन कालना और कारत जड़ी है पंजाखंडां दी यात्रा कर्ण वास्ते है जो पिछे पंजखंड आये है नुँ तर्मखंड, ग्यानखंड, शर्मखंड, कर्मखंड और सचखंड इना दी यात्रा दी गल गुर्बानी विच वार वार किती गई है पर वो कोई इस तरह दी यात्रा ने के एक था तो एक शेर तो दुझे शेर विच जाना है पर शब्द ए वरते जान दे शफल शफल पही शफल यात्रा आवन जान रहे मिले सादा गल यात्रा दी पर अगे के दिता भी पुथ आउना जाना नही है वो यात्रा तुर्ण नल सुबंद इतने है आवन जान रहे आउन जान खत्म हो जानदा है किते जान ले कोई था कोई खोज नहीं कोई अंदर इच्छा नहीं यानि के जो कुछ प्रापत करन वास्ते सानु मनुखा स्रीर मिलेया है उकी है के गोबिन मिलन की एह तेरी बरिया जदों ओई मिल पया जदों ओदे नाल रिस्ता बन गया फिर होर किस दी खोज करनी है फिर आउना जाना नहीं फिर कोई यात्रा नहीं फिर कुछ भी नहीं है क्योंकि इस टिकाने ते पहुँच गए कार पे चले गए पर फिर भी यात्रा शब्द ना वरत्या वे थी यात्रा दे अर्थ सन के अपने आपनू कड़ना अपने आपनू सुआरना हर एक जीज नो जे सुवार ये ना उदा रूप होर है जदो सुवार ले उदा रूप बदल जानदा है इसे तरह मानूमी है जे में आदमी सुवेरे उठदा है जागदा है तो उदा तस्वीर लई जय उदा हुड़िया होर है इदन उस समझा दे हो हर रोज बोल देने जेड़े जदों आदमी स्वेरे उठदाए तो उस वेड़े उदी तस्वीर होर तरह दीए उदे केश इस तरह स्वारे होए नई जेरा भी इदर उदर उल्ट कुल्ट है कपड़े भी सिद्वे पुठे हैं फिर उपने स्रीर नो स्वारन वास्ते काम शुरू करदाए इसनान करदाए केश समालदाए वस्तर जेड़े ने पैंड़दाए तो जदों पूरा स्वारिया जानदाए फिर शीशे अगे खड़ाओ देखदाए इसे तरह जिते हुनहां सी या जे सुते हुए या फिर जदो गुरू ने जगा दिता ते पता लगा भी किने बे तरतीब हां जो में सुते हुए उठ़या मनुख्यां खिल रहे हुए सारा कुछ उसे आलत विच पता लगदा हुए साठे पल्ले यह कोज भी ने है है पल्ले सारा कुछ तरतीब नहीं है बस हैता अंदर ही सारा कुछ जिंदगी दे विच्छ ही सब कुछ है पर उसनों यह कह लिए कि उदी जड़ा तरटीब देनी है जड़ियों सुनों सिंबल करना है जोडना है ओने ठीक सिंबल दा मतलब किसे चीज दे वखरे वखरे ही से थाउं थाईं फिट कर देने जिमें एक गड़ी है उखली हो इस सारे ओदे जिड़े वहील ने पईये ने वकरे ने इंजन वकरा है गेर वकरा है शीशे वकरे पईये ने बारियां वकरी है सारा को ते जेड़ा स्याना कारी गर है उनानू तरतीब विच ला देना है नहीं ते उक कम नहीं कर सकती है उते सारा को जो पया होया इंजन मी चंगा है उदे पईये भी ठीक हैं उदे सारे पुर्जे ठीकने पर एक कमी हो दे विच के उदा जोड नहीं लगा होया उन्हों सिंबल नहीं कीता हुआ ते साठे जीवन दे विच है सारा कुछ ठीक गल्द कुछ भी नहीं है वस गल्ती को कर लई के असी ओदा जोड गल्द ला देता है जेड़ी था ते जेड़ी चीजन लवना से हो थे नहीं लाया जेवें कोई अनजान मकैनिक पईये जेड़ी ने गड़ी थे स्टेरंग वाली था थे लाद है ते स्टेरंग करता है फिट किमें लगेगा जदों कोई कोड़ों लंगे गा ते कई शब्दों दे वास्ते बरते पहनगे मूर्ख है कमड़ा है बेवकूफ है तान गुरु गरंद सहीब जीने शब्द वरते कि इस तरह बिन नावै जग कमड़ा फिरा है जेड़ी चीज वास्ते रब ने इत्पे जया सी ओचीजां गल्द वरत लिया उन्हादी वरतों ठीक नहीं कीती बस खाना पीना जीवन रह गया बस शानों शौकत ही जीवन रह गए और कोजी कम नहीं है ता यहों समझो के ए बंदा बे तर्तीब है ता उन्हों तर्तीब विच करना ही अपने आपेनों स्वारना है अपने आपनों ठीक ठीक जेडियां आज पहला शबद जेड़ा वरते है गुरू सहीब ने वो जात है जात दा मतलब है के जिन्दगी दी शक्तिनों बिना लोडतों वरतों ना करना उन्हों कहिंदेने जात वैसे जात पहारा ऐसे कुछ जती मने गए ने हिंदुस्तान दी तरती थे लक्षमन उना विचांदा है और वियंदेने ए बड़ा लमा चवड़ा एक पुराना विदाआत जाए इस सिस्टम है जिदा मैं थे बहुता समझदा नहीं कि जरूरी व्याख्या कीती जाए बड़ी है पुरानियां गलाने किन्ने जती ने ए पुराने गरंथा दीयां कहानियां ने जात की है गुरु गरंथ सहब ने ए दस्या जात दे अर्थ एक पावना दे विच ओ शरीर जिनने कालना करकर के अपनी वाशना नू ड्वैलॉप कर ले आए अपनी वाशना नू अपनी सारी जीवन दी शक्ति नू रब दे प्यार विच ला देता है फिर ओधी होर वाशना नहीं बाच दी ओधी इच्छा नहीं रह दी वाशना रह तो जानदा है ओधी वाशना एने के उन्हें कोई रसियां बन के जां तके नाढ आपने जीवन दीयां शक्तियां नू बन या नहीं ओधी जिन्नी जिन्दगी दी इच्छा है न पूरी हो जान्दी है इच्छा पूरी ऐते बंदे दा मनोर्थ साटा है यह सारा दिन की कररे है जिनाशन सार है दुनिया दे बेच आग पो केड़े कमodore लगा हो पड़ा केड़ा है कोई पड़ रहा है कोई कुर्श कर रहे है कोई प्रापर्टी दा कम कर रहे है ओधी ओधा जड़ा मनोर्थ लगदा ताने ज़ादा करना है पढ़न बारे दा मनोर्थ लगदा उन्हें बड़ी जवब बड़ी नुक्री करनी है कोई दिन रात विदेश जान वासते दोड़ रहा है उदी भी इच्छा है कोई मनुर्थ लगदा है हुर कोई बंदा बजार विच जा रहा है दुकान खूड रहा है उदा भी मनुर्थ है जिमीदार खेत विच कम कर रहा है उदा भी एक मनुर्थ है एतों तक के तारम एक बंदा स्वेरे उठदा है नेद छटके ते जब तब करदा है नितनेम करदा है ओदा भी एक मनौर्थ है उवी किसे गलबास ते कम कर रहे है पर एना दे पिछे एक साब तो वड़ा मनौर्थ है ओगेड़ा है कि हर एक सक्ष हर एक बंदा ए चंदा है कि मेरी इच्छा पूरी हो जाए जो कुछ मैं चंदा हो जाए मिल जाए मिल जाए मिल जाए बड़े इस तरह दे फून हो देने कोई शबत दसो जिदे नाड मेरिया सारिया इच्छा पूरिया हो जाए ते मैं बेंती करां गुरु गरंद सहीब जिनु पुछ लईये मिक्के में हुण गिया और उनु दो टाइम शेख जगत दोरांदा भी है गुरु अमरदास जी ने दस्या भी है दो हिसे ने संसारी जड़ी सोचे हो कें दिये स्रीर नो जो कुछ चाईदा लिया लिया के देओ तांके यदिया इच्छा पूरिया हो जानु जो एक खाना चाऊँदा खुआओ जो विक्षणा चाऊँदा बखाओ जो सुनना चाऊँदा शुनाओ इसनु जो पैंदना चाऊँदा पहराओ मकान चंदाईस नू बढाके देव अउदा चाहिदाऊ लेके देव तांके एदिया इच्छा सारियां पूरियां हो जाना क्योंकि सोख ओदों मिलना है जदों सारियां इच्छामा पूरियां हो गीया एक भी इच्छा बची सोख नू नहीं अउन देगी ये सचाई है एक भी इच्छा रहेगी जीवन दे विच ता सुख नहीं आउन देगी इच्छा ही दुख दी माँ है जी में आपका केने हैं अब शन आउफ ए आदमी जेड़ा है ये दा माता पिता कौन है जदो मी स्कूल विच जा किते भी दाखल करवाया जान दा अड्रेस लें दे एक किस दा है एदी माता दा नाम की है एदी माँ कौन है हुनता वैसे एक हैं लग पै माँ ही पुछी जाएगी पिता बारे एक कनून इंडिया विच भी आ गया है पिता दी कोई जरूरत नहीं कि किस दा बच्चा है शिर्फ माँ चाही दी पास्पोर्ट बनवाना है माँ दा नाम दा सो पिता दी लोडी नहीं है सहजे सहजे बंदा सहजे सहजे कनून जड़े ने तर्मतों दूरी ते चले जा रहे एक बड़ा बड़ा खतरनाक सिगनल है हिंदुस्तान दे समाज नो तोड़न वास दे कि जदों ये थे एक कनून बना दिता जाए भी जिदा पास्पोर्ट बनना है जा राशन काड़ कोई भी कम करना है पिता दे नाम दी लोडने कें दे माँ दे नाम चल जाएगा ये दे अर्थ तुसी वेख लेना यानि के इस समाज ने वेश्वा वृति नो परवान कर लिया है जे दे विरोध विच सारे इस तरती दे इस देश दे जेड़े संकल्पने खड़े होई ने विरोध कर देने उदा पर बन गए कनून बनी जा रहे ने लगातार तडातार इस तरह दे कनून बने जा रहे ने कि यह उन वाड़े पंच साथ सालां विच एथों दे जेड़े वड़े ही सुनेरी कुछ वदिया चंगेवी असूल सन सारे पान देते जानगे तोड़ देते जानगे फिर यह थे वैर बरोध चगड़े और कई तरह दे उपदर्ब भून दी उस तो बाद समावना है क्योंकि यह सुदेश दी जेड़ी अंदर ली तारना वबड़ी पुराणी है जो को जम बारों आगया और नमा है दुमादा बरोध होएगा खेर मैं अपने विशे वाली तुराँ ता मैं जेड़ी बेंती साजी कर रहा है सांके इच्छा जेड़ी है जदो इच्छा बारे दोख जेड़ा है उदे बारे पुछा जयांदा भी दुख जनम कितो लेंदा इदी माँ कोण है ता दुख दी माँ है इच्छा ते दुख दा पिता है लूब लूब और इच्छा दी ज़ादती दे विच्छों हीं दुख पैदा होंदा है और किते उनी होंदा दुख गरीबी करके नहीं है इच्छा दे जादापन करके है ते लोब करके है एक किसे नागरीबी करके है दुख किसे चीज करके दुख नहीं ते मैं जड़ी बेंतिसां जी कर रहा है सा संसार दी जड़ी सोच है पदार्थ बाद दी जड़ी सोच है ने किया है कि बंदे नू पदार्थ देओ सारे इनू रजा देओ ते एदियां इच्छामा पूरियां हो जानगियां इच्छामा पूरियां हो जानगियां ते दुख मिठ जाएगा साथ गुरू ने भी एई गल की ती कि बंदे दियां इच्छामा पूरियां करनियां ने जंदा तरीका होर अपनाया है यह नहीं उन्हाने क्या ए गल्थ है कि बंदे नूं वद तों वद ऐश इश्रत दे पदार्थ देऊ ते इच्छा पूरी हो जाएगे नहीं हो शक्ता और इदे उदारन भी देते यह इस तरह है किसे पेंड नूं लग गई अग अग लग गई आ थे जोड़न पजन लग पै अग बजाओ दोड रहे सन पाज रहे सन तो उस पेंड दे नाड़ों एक गड्यां दा काफ़ला लंग रह अशिए बड़ी सुंदर कहानी है पेंड नूं अग लग गई लोग पजन लग पै कारसदन लग पै कोई वा नहीं जान दी ता चारी पंजा गड़ैं दा एक काफला कोड़ो लंग रहा सी ते ओ थे उ लकड़ा दा वपारी सी लकड़ा दा वपारी लेके जा रहे हैं सी परके गड़े तब पेंड दे को जो लोग दौड के ओदे कोड़ आए वे तेरे कोड चाली पंजाब बंदे ने तुँ पारूपकार कर उपराला कर लाए पेंड दी आग बजा दे आदमी चंगा सी पर श्याना नहीं सी मूरक सी चंगे होण वेच ते बड़ा फरक है चंगा होणा और चीज है ते गुरु दी मातवाला स्यानाबंदा हो जाए और चीज है चंगा फुण दे कोई अर्थ नहीं हानें है आई चंगासी उन्हें क्या कोई गालनी पारुपकार है सारे अपने जड़े नोकर सन गड़े जना दे उते लकड़ा लदियां सन कहें लगे बास काड़ी नाड जल्दी करो आप वो अपने गड़े लकड़ा लाके आग दे उते बगादियों आग बुझ जाएगी उन्हाने हुकम दी तमेल की दी लकड़ा सिटनिया शुरू कर दी हुन लकड़ा नल अग बुझ दी थोड़ी लकड़ा नल ते होर बढ़ दी पांबड होर तेज हो गया हूँ एक अध सड़या बज़ुर्ग बिच्चो निकल रहा सी पाजिकी आ रहा हुने क्या मुर्ख किद उन्हों अलग भुझ आई जन्दा का मैं लकड़ा नल अग बुझ दी था कि लोग य। कोड़ों और जंगल भिच्चो एक सादु लांग रिया सी कैन लग एक मोर्ख नहीं ते कई करोड मुरुख नै जिमे ये लकड़ा नल अग बुझ आ रहा हुँ कई करोड पदार था जीवन दे दुख दिया को बजा रहे हैं फर कोई नहीं एक कल्ला नहीं जे मूर्ख ये थे मूर्खा दे कई अर्ब ने उसारी ये कर रहे हैं तो उन्हें क्या भी पाणी नल बुझ सकती ये दा विरोधी तत पाणी है जा मिटी नल बुझ सकती है मिटी जा पाणी जा ओदे बल जांदी हुई हवा नू बंद कर देओ फिर बुझ जागी हवा नल बढ़ दी है जे हवा नल उदा संपर्ग तुट जा तां बुझ दी तां इस तरह जिड़ा जाता है गुरू सहब ने क्या इच्छा पूरियां करनदा तरीका ठीक नहीं हाँ एग अल सची है कि इच्छा पूरियां होन गियां ते तां बंदा सुखी होवेगा ते गुरू अमरदास जीनों किसे पुछ या तुसी केड़ा तरीका लबे है ते सहब ने बचन कीते कहिंदे साचा नाम मेरा आधारू साच नाम आधार मेरा जिन पुखां सब गवाईयां कर शांत सोख मन आईवसयां जिन इच्छां सब पूजाईयां चीज दे दिती साठे हाथ विच हां एक अलख्याल लखना इस चीज बारे कुछ जानकारी होनी चे कला नहीं के पाणी नल अग बुझ दिये जी पाणी नल अग बुझ दिये की अर्थ हो सकते पाणी नो ते हाथ भी नहीं पाया कदी अग एक था दे बढ़ दिये पाणी बारे सुन लिया पढ़ लिया बोल लिया गा लिया उस पाणी दी कदी बुक परी भी है नाम नाले वजँ दा जी नाम फिर उन नाम की है उनने कम की ता क्यों नहीं तो नाम ने गुरु सहब कें दे के नाम दा जदू आदमीनू अदार मिल जय और अदार दा मतलब पता है के उदा जी में स्वेरे बंदा अउठे है ना ऊदे अन्दर ऊदे स्रीर दा अदार कोई ने coun खादा कोजी नी आज़ खाली है ता उदा स्रीर ढूलेगा खाली है उदा अंदर ता ओ फिर अदार लिंदा है किसे चीज नो थोड़ा जा खांदा है तांके स्रीर विच उर्जा बढ़े चले स्रीर इस तरह मान दे पहले इसे विच रंब दे विच नाम जाना चाहिदा है और तन गुरु रामदास जी ने ताहिए किया के गुर सिख उनु केंदे ने जिड़ा उठ देया सार नाम नर जुड़दा है गुर सत्गुर का जो सिख अखाए सो पलके उठ हर नाम त्याव है एस साच नाम अदार मेरा जिन पुखां सब गवाईया कर शांत सोख मन आई बसेया जिन इच्छां सब पुजाईया कितिया नामने भी इच्छें पुरिया क्योंकि रस्ता एको है अब यंति कर रहे हैं सी जात किनू केंदे ने जात पहारा जात दा मतलब है के जेड़ी सानु रबने दाथ दितीना शक्ती जेदेना अज़ आसी बोल रहे हैं वेख रहे हैं कम कर रहे हैं उनुके इन जात वैसे पाई से पाई गुर्दास जी ने इधी होर डूंगी व्याख्या कर देती जती ते मन्या जांदा सी पुराणे समय वेच लक्ष मन्नू ताहू राम चंदर दे प्राश सन ते सीता जीनू माता कहीं दे सन नाड रहीं दे सन रख्या कर दे उना दे ताहू ना नू क्या गया जती है ताहू ना बारे मन्या जानदा सी क्यो ना ने सीता दे सिर्फ पैर वेखे सन चर्ण ताउननों केंदे जती सन पर आम ताउरते बंदा जदो जती हो जानदा है ना क्रोधी जरूर होनदा है बड़े बड़े जती ने जड़े क्रोधी हो जानदे ने चंचल हो जानदे वैसे ठिके रिंदे ने वैसे ताँ ओ बड़े शांत पर उना नू थोड़ जी टूंकार ला दे होता एना क्रोध एकदम निकलदा है अंदरो जिननों समालना अउखा हो जानदा है क्योंकि शक्ति अंदर कठी होई पई है क्रोधी बड़े नहीं इस कारके जेड़ा बंदा जपी तपी बहुता है ते संजमी जादा है जती जादा है जो प्रेमी नहीं ते क्रोधी बड़ा हो जाएगा क्योंकि शक्ति अंदर कठी होगी रहा उन्हों मिले आनए उन्हों जड़ा बदलना सी तरीका लब्यानी ते लक्षमन जती सन पर नाम जड़ी चीज है वो देतों बिणा जात कम नहीं देंदा उन्हें एक पासी जती सन एक पासी ते इस तरी वेखी नहीं ते दूसरे पासे रामन दी पहन आई शुरूप नखा उदा नकी कट दीता है ना क्रोध आगया पते नहीं लगा इस नक कटन तो इस आरे पवाड़े शुरूँ है सन अरंबता सीता हरन तो नहीं होई जो कुछ होया के लंका ते चड़ाई होई जहां रामन मारिया गया जाए ने लोक मारे गया सीता नूं हरन करके ले गया कई कुछ जलद है न आज तक रामन नू मारे आ जानदा है साड़े आ जानदा है दुसेरे बाड़े दिन पर उधी जड कितों शुरू होई है अरंबता कितों होई है जेडा इस योगदे विच बड़ा बड़ा युद्ध है राम चंदर ते रामन दा और सीता हरन होई फिर सीता दी अगनी प्रिख्या किती फिर उन्हें अपना स्रीरी समेट लया कई कोजो है न जेडा बीज बेखो किते है जड किते है सारे कुछ दी क्यों हो या सीता नू हरन क्यों किता रामन ने रामन कोई आम बंदा इस तरह दा नहीं सी कोई ओ क्रैक्टर लेशा अदमी नहीं सी ओ सिर्फ उन्हे विरोध बिच कीता है क्योंकि पहला रामन दी पहन दा नक कटिया गया कारन असी नक क्यों कटिया गया एक बंदा जति सी तहां करके जति बहुता सी ते बहुता जति बहुता क्रोधी सी इस करके क्रोध विच पते नहीं लगा भे इंजाम की ओवे गाया दा कट दिता नक ता जिदी पहन दा नक कट दा कोई तुसी अपने आप इसाब लाओ भे की करेगा हो वापसी की दोश देओगे उसनो दोश नहीं दिता जा सकता होर करेगा भी की जहाता हो फिर दुनिया तो एक साइड हो जाए निकल जाए पासी हो जाए जे उन्हें संसार विच रहना है तो उन्हें वापसी कारवे करनी पहेगी होर की करेगा हो ता उस वड़े उपदर्बदा वड़ी लड़ाई दा कारण एक जती आदमी है जिड़ा बड़ा बड़ा जती है पर गुरु सहीव ने क्या भी जात सिखी विच भी है पर इस तरह दा नहीं हाँ हाँ थोड़े जए शरीर हर एक कौम विच रहें दे पावे शिखी ग्रिस्ती है अपकेनिया ग्रिस्त तर्म परवान है पर हर एक कौम नू चलाओन वासते न थोड़े ज़ए ज़ादा कम करन वासते थोड़े ज़ए सरीर एसा नू भी समझ लेने चाहे दे सी कई वरी निद्या कर देने अब इस जेड़ा बंदा परवारिक नहीं है उस शिख नहीं हो सकता सिखी तो बार है और एदियां उदार ना दितीयां जानी अब गुरू साहब आँ ने शादियां करवाईयां सा पर उन आदे वक्त विच भी ऐसे बंदे ऐसा ने जिना नू कम न पहे गया भी शादिया वक्त ने मिलेया उसी दूर ना जाओ पाई गुरू दास जी ने कि थे विया करवाया से नहीं न कराया उना ने और जे उक्रा लें दे क्यों नहीं कराया क्योंकि कम ही इना सी कम बहुता सी पर वार बड़ी बड़ी उलजन है जिस बंदे ने ज़्यादा कम करना है बड़ी हो दी अनर्जी नू खराब करदा हो बड़ी तागत लगदी हो दी तब पाई गुर दास जी अराम तो ही गुरू अमर दास गुरू राम दास गुरू अर्जन देव जी दे वकत गुरू सहब ने क्या अब असी एक इस तरह दी शक्षियत पैदा करनी बड़ी खोज सारा सारा दिन पढ़ना दस दस केंटे पढ़ दे रहे अब आस कर दे रहे ताँ जदो वकत आया शादी दा इनकार कर दी ता क्योंकि कम अजे बहुत रहेंदा सी ते जे ओ इदर तुरू पैंदे शादी दे वरोद बिच नहीं हो पाई गुर्दास जी क्योंकि आप लिख देने के सगल तर्म मैं ग्रिष्ट परवान है आप लिख देने ग्रिष्टी होना चाहिएदा पर आप क्यों नहीं बढ़े की कारण हो गया कम बहुत आसी पांच सो तो उपर कवित लिखने सन वारा लिखनिया सन किना कम करना सी गुरू गरंद सहिब जी नू दी संपादना करनी सी चोटा कम है अब बंदा ते एक चोटा जा ट्रेक्ट लिख किना दूजे दिन टीवी बे चैड़ दैगा तीजे दिन उनू रिलीज करा है किना कुछ करने है ना सी गुरू गरंद सहिब दी संपादना दो साल लगातार चंकडा लगातार दा मतलब थोड़ा जा समा भी इशनान पानी करना लंगर शकना थोड़ा जा राम फिर लिखना फिर लिखना छोटी गल है ते एक गल याद रखनी चाहिए दिये जे पाई गुर्दास जी शादी करवालें दे ये निसी होना फिर क्योंकि फिर हवते दे सारे दिन बेजी कदी खंड मोख गई कदी पती खतम हो गई कदी अडमीशन करवना है कदी किते शादी ते जाना जे ना गए परवार विच कलेश पहिंदा है किना कुछ चल दा है तो ओदे नाल फिर बंदे नू बड़ा ही समाते जेड़े कई शरीर हुंदे ने उनना विच एनी ताकत हुंदी ये क्यों रहें दिया रहें दिया बहुता कम करजन थोड़े साला विच करना पेंदा हुना ता इस करके गुरू सहब आन दे उनना दाते जीवनी बखरा सी उच्छा सी बड़ा महान तुलना नहीं कर सकते है सी भी उनना ने कोई बंदा कवे मैं गुरू गोबन सिंग जी वर्गा गरिस्ती हो जाँगा हो के दिखाए कोई गुरू गोबन सिंग वर्गा गरिस्ती हो वे हो के दिखाए पहला शादी है पहला बचे ने ते छोटे माता जी सहब कार जी आगल है के माता पिता कहन लगे ये तो अड़े बास ते लोगे ना नू माता जी कहें दे असी ते सौंप देता है पहले सत्गुरा ने क्या नहीं असी उने ग्रिस्त जेड़ा तर्म जेड़ा त्याग देता है चारे सहब जादे जनम ले चुके सन परवार से पहला पर उस संगत ने क्या भी एहुन वापस नहीं माता सहब का और जिनू सारे सिक माता जी कहें देने ये ना अरदास कर ली तो सत्गुरा ने कह दिता कोई गाल नी जट दे हुए थे पर ये केवल अधियात्मक माता हुएगी असी जड़ा फैसला कर ले हो बदल नहीं सकता इस तरह दा गृस्ती है कोई असी लेबल ता कहने हां भी गुरु सहब ने सानू गृस्ती बढ़ाया है पर उस गृस्ती दे अर्थ भी पढ़ देने कि डिबडेशन असी उस लेबल दे नहीं कोर गोविं सहिञ्घ माराज जी बरगा ग्रेश्ती और नहीं नहीं तहिए शिखाने वारबार क्याब ही चार सहिफ जादेने कंताब चालों विचो है कोवर सहिफ दि Genius विचो हूं जदों gethameten गुरु गोवीं सहिम्हाराज जी बार निकल देने ते तेन सिख निकले नहीं आड़ आसके दाया पाई दया सेंग पाई तरम सेंग ते पाई मान सेंग इतने निकले नहीं ता एक गलपकी है कि जए सहिब जादे नू बचाउना सी बाबा जीद शेघ जीनू ते उना तिना विच्व हो ऊथे रख के उन्हों कडिया जा सकदा सी को योखी गल ने सी जो तेन निकल गए सेब जादा जीत से निकल सकता से तो निकल के फिरो अगे प्रवार हो सकता से कि पर नहीं बचाया हुना नहीं कि इस तरह दा गृष्टी है कोई गुरु दी रीष ना करनी त्यान रखना रीष ना करनी गुरु दी हाँ वैसे ता जदो गुरु नल सिख प्यार करेगा गुरु दी आदता हो दे विच आपने आप आउनियां शुरू हो जानगी गुरु दी आदत ओ ओ दी नकल ना करे के गुरु इस तरह सुते इस तरह उठ पे ए खादा ए इशनान की ता नहीं पता नहीं गुरु के नहीं वड़ी शक्ती है एक पासे ज़े उन्हें तोल ले आना फड़के शाबे ते बैठा भी नहीं जाना अब पाई राम कोईर सिंग जिन्ह नों के इंदे ने बाबा बुडा जी दियांस विचों जिन्ह ने गुरु गोवें सिंग महाराज ब्रहम ग्यानी सन ता एक दिन शरीर एना दा काफी पारा सी पाई राम कोईर सिंग जी दा ते गुरु गोवें सिंग महाराज सचे पादिशा जी दा सरीर एकारा सी बेलकुल पतला सी फुर्टीला बहु सी पारा नहीं सी शरीर ता उस थां ते बार अखाड़ा जम्याओ यांसी कुछ दिया हो रही हैं सन शस्तर अब आस हाथी कोम रहें सन कोड़े पाजरें सन ते गुरु सह बैठे कोड़ पाई राम कोर सिंग जी बैठें मनविच सोचदे पाई रामकोर संग ये भी गुरू गोवन सिंग महाराज जी ने कम पर शूरू कर ले शस्तरा अधा नेजे बाजीया दा कुरा अन्धा ते जानते आप आप पंजीरी बना के खुआए गुरु गोमित सिंह माराजी उस सरीर बड़ा उड़ा है ये जंके में करनगे बदाम ले आके देए जमू किश्मीर बिचों करिए कोई परबंद कोई चंगियां मत जानदा क्यों पंच सत किलो खुआए तकड़े ओनगे जंके में करनगे श्रीर बिचते बजनी कोई नहीं है अंदर सोच रहने ते कोल बैठे हो निकल की तर पात्षा थोड़े जाए हस पहे क्योंकि ओ थे इस तरह दी दुनिया है जिते सब कुझ कजया हुया है ते सब कुझ नगण है सब कुझ नगण एक गुरू दे कोड़ों तुसी एक इंच भी हिल के पासे नहीं जा सकते उसे बिड़े ततकार पकड़ बेचा जाए ता सत्कुरा ने वे क्या शंका आगई है ते गल बहुत दूर चली जाए गए गुरू ते शंका बड़ा खतरनाक खेड है जिन्दगी दा बड़ी दूर सुट सकदा है बड़ी बड़ी कमाई नों खत्म कर सकदा है एक दम जिमें सुकियां लकड़ा विच किते हुँ चंग्याडा आके डिग पया साड के सुवा कर देगा जब तब वे सकदे ने दो चार मिंटां विच खत्म हो सकदी है सेवा शंका यह नहीं खतरनाक चीज है गुरू ते शंका इसलिए जे गुरू गरंद सहीब जी दी बाणी पढ़ देया ना विद्वान सजन जी जे कुई शंका आ जाए अरदास करनी शंका ना करना नहीं ते रोड जाएगा सारा कुझ एक कह देना भी सत्गुरू यह शबत दी मैंनू समझ नहीं आ रही किरपा करया जे पता नहीं लग रहा तुसी की कह रहे हो मैं एह नहीं अंदरू कहना भी यह शबत तो आड़ा नहीं है मैंनू पता नहीं लग रहा ते करके वेखलेनी अरदास ए फिर गुरू दा कम है भी दो देना मैं वेज़ कनवेंस करादे जाँ चौँ वेज़ समने आज़ा न गैर्थ हो थे यह की है पर जानू दा है हो यह नहीं है जी क्या गुरू ते साड़े बर गई जे साड़े बर गई तो फ़र वक्रा की ये चोगदे के हूँ आके जे साड़े बर गई गुरू मनुख बरगा नहीं है उन्हों बड़ा ओदी जेडी थां बड़ी मंदनी ही पाएगी ता सतकुरा ने वेख लिया पाई रामका और सिंग जी भी शंका आगे अब गुरू सहीव दा सरीर होड़ा है जल्दी नल केंदे ने हाथी लेकर आओवा सी स्वारी करनी है हाथी आगया उते हवदा सी ओदे कोलान के हतोवान ने बठा दिता जे में हाथी बैठ जान दा है तां हो दे ते स्वारी हुं दिया हाथी बैठ गया जदो आती ते चड़ना हुं दा है जहां ते नाल को कंद चाही दिये जहां कोई रुक सुका हुए या डिगा हुए ओदे उते पैर रखके जहां फिर कोई तकड़ा जया बंदा हुथे नाल हुए जदे मोड़े दे उते हाथ रखके उते चड़े आ जाए सहारा लेना पहि एक दो सिख जड़े पहला होंदे सान कोड खड़े होंदे सान उधे मुटे नुआ थपा के चड़ ज़न दे सा जदो सिख नेड़े आए हजूर के दे नहीं आजदी सेवा पही राम कार सेंग जुन दे दियो तुसी आओ वो दोड़के नेड़े आये क्योंकि नेड़े भी आउन दा करन शरीर तकड़ा सिका भी जदो नेड़े आये सत्कुरान ने मुड़े ते थुड़ा जा थ लाया उंगला हाथ रखनवास दे स्रीर थले बैठ गया पार नहीं चले आ गया दो तेने उंगला लगी आज़े उन्हें माफक नहीं आएगे गल कही आनू कहीं दे करामात हो गई एक करामात नहीं शिक्की वेचे नू बरकत किया जानदा है बरकत ना मतलब कई बारी इस तरह वापर दा है जिदे रही आम बंदे नू समझा उना हुनदा है उती शर्दा नू बटे करना हुनदा है ता जदो बैठ गए ते कहन लगे माराज पार वजन चलेया नहीं जा रहा सत्कुरा ने क्या पाईस है अब साड़ा ते बजनी थोड़ाया जे खराखरू खावाँगे फिर बटे तकड़े हुआँगे फिर जंग कराँगे खड़े वो तकड़े वो कहन लगा जी नहीं समझा आ गई अंदरो हजूर ने क्या पाईस है बजे ते दो उंगला टिकिया ने बाकी सारा स्रीर रहेंदा है चर्ण फड़ ले माराज मैं तो अनू स्रीर समझ लिया सी स्रीर समझ लिया सी तुसी स्रीर नहीं सच जानना गुरू गरंच सहब जिन्मों स्रीर ना समझ न कला वीर माली ने कले जहां आम पीड़ा सहब है इदे विच है बहुत कोई जाओ इस करके गुरू ते शंकार नहीं करना चाहिए जो कुछ कीता है ताँ गुरू ने जो कुछ केता है ऐसी कहने ऐसी भी उस तना करिये ओधिया आद्ना ते अपने आप आउन गिया खाल सा मेरो रूप है खाल सा अंदर स्वाव बदलेगा जरूर पर सिख ओधे वर्गा बनन दी दावा कर दे एदे तो बड़ी मूर्खता होर कोई नहीं इस करके बेंती जड़ी सांजी कर रहा सी अज़दे के जती दाज़डा अर्थ है जात पहारा इस शबदे विच फिर सिखी दे अंदर पाई गुरूदास जी ने जात दी व्याख्या किती उकेंदे ने एका नारी जती होए पर नारी ती पहन वह खाना ए जात दी व्याख् है ता एदे तुआ के गुरूदास जी ने जात दी कीती व्याख्या यानि के संजमदा जीवन जिदे विच बंदे दी जीवन शक्ती जिड़ी है उदा रूप तबदील हो जानदा है जिड़ी अंदर ताकत है ना विकारा दी अम्रत दी बढ़ना है उसी ये पड़ी की चाल निराली चाला निराली पगता है केरी बिखम वार्ग चलना लब लोब अहंकार ताज तरिशना बहुत ना ही बोलना एवी उदे वेच चांदा काट बोलना बड़ा जोर देता गया गुर्बानी वेच गुर्सिक थोड़ा बोलना गुर्सिक ने थोड़ा जा बोलना है ख्याल रखना जादा नहीं बोलना पर थोड़ा जा बोलना जरूर चुपना कर जाना बिलकुल नहीं ते वो फिर एक दम बोलेगा कि ते बार जा के गल्ट एदर उदर उदर तुसी वेखोगे ना जदो दिवान में चसी बैठने हैं दो तेन केंटे जमें कल दिवान सजया सी ता जदो तेन केंटे बाद बार निकले ता तेन केंटे बोलना बंद रया सी आदमी ठक दा निए दिवान में बेठके वो बोलन दी जिड़ी आदत है उनों तो तो उखेडstawी ए क्योंकि बोलना करी बंद कीते हैं नहीं दो-तेन केंटे लगा था सak जानो जदो है थे कोई शरीर बेटदेने ठक दे नहीं हो नाओना नो ξका मुझा हूँ है और कोई नहीं बस एकोगल है के दिन रात बन्दा बोड़दा है जाग दे आ शार बोलन लगपेंदा है ते साउन लगे यां अखां बंद करदा बोलदा बोलदा ही साउन जान दा है ते ताक्त ओजड़ी आदत एन फट लें दी जीवननों कि वो बोलन तो बिना रह नी सकता इस करके असी ये थे भी बोलने है कई बारी है बोलना पहिंदा है मजबूरी बन जान दी की करिए विच बोलना पहिंदा है ता जदो इस तरह दो तिन कहिंटे बैठन तो बाद असी बार जाने है ना ते सारे सजना नो विखना जड़ बैठके गए फिर उँ अद्धा कहिंटा है ना बोल देने तेज एक तुझे नड क्योंकि बैठनी सकता यह अव्यास करना चाहिए था कि आदमे किना चर चुप रह सकता देन दे विच किना चर चुपी साथ सकता है तासी शिरी खंटपट सहब रखने है उथे पाठ दी रोल लाई जान दी दो कहिंटे दो कहिंटे पाठ कीता जान दा है अजे उथे पाठी बदल दा है उथो कटो कटो बार तां आ जाए उथी गला कर लग पेंदे खड़े हो के कोड़ गुरू गरंस है गुना नहीं हो ना दा अंदर रुक गे ना नरजी बोल के पाठ भी नहीं करना पाठ चुप वड़ा है जे बोड के पाठ कीता जा फिर भी ठीक रहेगा तां तुसी वेखोगे उठ दें सार होर कोजना तो एक दुझे नो इशारा करन गे हसन गे एक दुझे ना उथी गला शुरू हो जान गे तां बार आके फिर ओड़ दौड के लब देने कोई गला करन वाड़ा आद में बोले आ जाए तां एक गुरू अमरदास जी ने किया के लब लोग अंकारता जित्रिशना बहुत ना ही बोलना खने उतिखी वाड़ों निकी एत मारक जाना खंडे ते तुरन वाड़ी गला है अउखी तां है पर जेड़ा है दे उते तुरन दा व्यास कार लें दा ओ खंडे ते तुरना है इस तरह है जिमें सडकते जा रहे है उखा नहीं है सिर्फ तांद से अभी पहला उखा है फिर कोई उखा नहीं है अग्गे बचन कीता के गुर्पर सादी जिन्नी आप तजया गुरू दी किर्पा नाड जिन्ने अपना हंकार चड़ दिता हर वाशना समानी ओधी वाशना समा के रूप बदल जांदी है ओधी वाशना दी तस्वीर बदल जांदी ओधा रूप बदल जांदी तुसी वेखोगे रूड़ी पई हुई है माली पहुंदा है हर रोज उदे विच दुरगंदी है वो कूड़ा है सारा जे उसिदा तुसी उदे नेड़े जाओ ते बदबू आवेगी पर उस फूलने उन्नू बदल देता दुरगंदनू सुगंद विच बदल देता आजड़ा सरीर है सिरतों पैर तक दुरगंदी नाली पर रहा है और कोज नहीं है दे विच पर जिदन एदे अंदर गुरू के शब्द रूपी फोलोग पहनेंगे इस दुरगंदी नू सुगंदी विच बदल देंगे इस जायर नू अमर्त विच बदल देंगे इसलिए पटाने बहुत सुणे बचन कैयों कहिन दे कच्चों कंचन पहो शब्द गूर सर्वने सुणे ओ काच्च तो सोना बने गया बदली आ गये एह है यात्रा कच्चों कंचन पहो शवदगुर सर्वने सुनेयों बिखते अम्रत होयों नाम सत्गुर मुखपणियों लोहुं होयों लाल नदर सत्गुर जदतार है पाहन मानक कर है ग्यान गुर कह वो बिचार है कठों सिरी खंड सत्गुर कियों कठों दा मतलब काठ आम लकड शिरी खंड दा मतलब है चंदन आम लकड तों चंदन बना दिता कठों सिरी खंड सत्गुर कियों दुख दरिदर तिन के गए सत्गुर चर्ण जिन परसिया सिपश परेत सुर नर पहे बलिहारी गुर आपने द्योहारी सदवार जिन मान सते देवते किये करतना लागी बार गुरु विच ये महमा वड़ियाई है यह विशह बहुत लंबा है के करतना लागी बार समाने लगदा बार ता मतलब ये थे देर हैं बारदे अर्थ बार भी उन्दा दर्वाजा भी कहीं देने और बारदे अर्थ बारी भी उन्देने कि आज बारी है इस चेज दे बारदा अर्थ एक बारदा इलाका भी है उन्हों बारदा इलाका कहीं दे पर ए थे बारदे अर्थ ने देर जदो गुरूदी किर्पा हुंदी है ताँ देवते बन लगे या देर नहीं लग दी एक को पल एक चटका उसनों बदल देंदा ताँ इस तरह बाबा फरीज जी देख सलोक तो आपा गल शुरू कीती सी पामे मैं पढ़े आने सी हो कि जदो आदमी सुता होया जागदा है क्योंकि यह मैं ताँ आज ले रहे हैं सारी चीज़ा नूँ वैसे ताँ विशा हुंदा हर रोज जोड रहे हैं आज कि कोई विद्यार्थिया निकल किया विशा नहीं बनदा यह तो उन्हें तुसी बनावना है ना किन्हें कोई कागरता कर देओ अज थोड़ा जया इत्वे जिड़ा मठयाई हैं दे डबे होंदे इन्हें ना तो बाचके रहे ते फिर विशा बनेंगा फिर एकागरता होएगी ये तो साधना है ना जड़ी विद्या है विशा है सारा विशा हर रोज हुंदा है पर जोड़ना ता उन्हों तुसी है ना उन्हें सारा विशा अपना बनाया है कि एक आदमी जदो सुता होया जागदा है ताँ वो सुवारया होया नहीं होंदा ये तो गल शुरू होई सी वो दे केस खिल रहे ने पर जागन तो बाद वो इशनान करके वस्तर पैंड़ा तैयार होंदा है सुवार दा अपने आपने ताँ ओ फिर बदल जानदा है तो खंड़ान दी आतरा जिड़ी है एक पिंड़ तो दुझे जान दी आतरा नहीं ये है अपने आपनो बदल दी आतरा ताँ जिस नूँ बाबा फृईजजी ने क्या हो कहाँदे आप सुवार हैं मैं मिला हैं सुवारं दा मतलब है ताँ पहले जी सारा कोछ विच केस्ता हो इने ना जरेख खिलरे ओए सी हून सवार देते गए ठीक कर देते गए चेरा हो इसी हून इशनान कर दिता गया त्यार होTOR गया अपने आपनो सवार ले आ यह दे पावने के जदों, बंदा आपने मन्यदे विच खिलरेया हूँ याँ चीजा नो स्वार लेंदा उन्हों केंदे आब स्वार है सरीर दी गल नहीं है थे सरीर ता स्वार ले आओ सरीर दी उते ता सिस्टम ला ले आओ बड़ी सोनी प्रैस सी कोई वट नहीं तबे सारे उतार देते दाग भी ले गए पर कोई वट अंदर पए होए ने कोई तबे अंदर लगे होए ने उना नो स्वारंदी गल कीती गई जेड़ी पांजी खंड़ांदी यातरा ओ है ता बाबा फ्रीज जी कहीं दे आप स्वार हैं मैं मिले मैं मिले आँशुक होए जे तुम मेरा होए रहे सब जग तेरा होए ता जात दे अर्थ ने जीवन दी शक्ती दी ठीक बठों करनी जात पहारा पहारा दा मतलब दुकान है जात दी दुकान दे उते जमें एक सुने ár अपनी दुकान दे सुने नू करन वासते त्यारी करता है, कुठाली लेंदा है, अग बालदा है, वो हवा देन वाली फूकनी लंदा है, जिदे नल अग तेज करनी है, अग बालदा है, एरन उदे कोल है, हतावडा उदे कोल है, उदे नलों ने कडना है, गैने नो बनावना है, फिर उनने टाल जाना है, फिर उस टकस विच उस दुकान दे विच गैना त्यार हो जानदा है इस तरह जीवन नू के में कड़ना है इस विशे नू कल आप सारी पावड़ी नू संपूरन करांगे के जिंदगी नू के में कड़या जा सकता है अज एनिया बेंतिया आप जीने परवाण करनिया वह यह पुला चुका झाल दे के माओव नू झाल झाल